नमस्कार साथियों साथियों इस टॉपिक में आप जानेंगे उत्तराधिकार प्रमाण पत्र के बारे में। देखिए, उत्तराधिकार प्रमाण पत्र को कई नामों से भी जाना जाता है, जैसे उत्तराधिकार प्रमाण पत्र, वारिसान प्रमाण पत्र या succession certificate, और इसकी कभी-कभी बेहद आवश्यकता पड़ती है। तो हम बात करेंगे कि उत्तराधिकार वारिसान प्रमाण पत्र आखिर होता क्या है, कहाँ इसका प्रोविजन किया गया है। सेकंड पॉइंट, succession certificate यानी कि यही उत्तराधिकार प्रमाण पत्र, वारिसान प्रमाण पत्र जो है, इसकी आवश्यकता आपको कब पड़ती है, कब आपको बनवाना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र बनवाने का प्रोसेस क्या होता है और ये कितने प्रकार का बनता है, ये कितने प्रकार का होता है और कब। देखिए, कई बार जो है, अ, कई लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि तहसील द्वारा, तहसीलदार द्वारा बनवाएं कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट द्वारा, तो आपके सारे कंफ्यूजन इसमें क्लियर हो जाएंगे। और एक सबसे महत्वपूर्ण चीज, यदि आप किसी भी लीगल मैटर पर कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं मुझसे, तो आप ले सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथियों मेंशन किया गया है। आते हैं अपने टॉपिक पर। सबसे पहले हम बात करेंगे साथियों कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जो है, यानी कि वारिसान प्रमाण पत्र या succession certificate जो है वो होता क्या है। देखिए साथियों, उत्तराधिकार प्रमाण पत्र, वारिसान प्रमाण पत्र जब कोई भी व्यक्ति अपना बैंक अकाउंट में, ठीक है, मान लीजिए उसका बैंक अकाउंट में पैसा है या अन्य कोई चल संपत्ति है, कई बार बाइक वगैरह है, ठीक है, या मान लीजिए कई बार जो है आर्म्स होते हैं यानी कि असला होते हैं, ठीक है, जब वो व्यक्ति मर जाता है, ठीक है, या उसकी डेथ हो जाती है, तो जो भी संस्थाएं होती हैं वो कहती हैं कि भाई हमें उत्तराधिकार प्रमाण पत्र दीजिए, तब मैं आपको ये चीज़ उसकी ट्रांसफर करूंगा आपको, ठीक है, जैसे बैंक वगैरह है, ठीक है, या मान लीजिए किसी ने ऑब्जेक्शन लगा दिया है, ठीक है, मान लीजिए बैंक में पैसा पड़ा था, उसने नॉमिनी नहीं बनाया है, अब बैंक पास जा रहे हो, वो आपसे वही मान करेंगी, यानी कि वो कहेंगी आपसे कि आप succession certificate, उत्तराधिकार प्रमाण पत्र या वारसान प्रमाण पत्र लेके आइए, तब आपको लाना पड़ेगा, ठीक है। तो सीधी बात यह है कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र वो होता है जब कोई व्यक्ति एक्सपायर हो जाता है और उसकी चल संपत्ति जब उसके उत्तराधिकारियों को मिलनी होती है, तो जो भी संस्थाएं हैं वो उत्तराधिकार प्रमाण पत्र साथियों यानी कि succession certificate या जिसे कह सकते हैं वारिसान प्रमाण पत्र की मांग उनके द्वारा, संस्थाओं द्वारा की जाती है। अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन मैं यहीं पे आपका क्लियर करके चलूंगा कि देखिए साथियों, अगर कोई मकान, दुकान, कोई अचल संपत्ति है तो वहां पे आपको ये जो उत्तराधिकार प्रमाण पत्र है, वारसान प्रमाण पत्र है, बनवाने की आवश्यकता ही नहीं है, ठीक है। मैं आपको पहले चीज कर दूं। अब आगे आप जानेंगे कि इसकी आवश्यकता कब पड़ती है, छोड़ थोड़ी शॉर्ट्स में, क्योंकि आप जान चुके होंगे, फिर भी मैं आपको बता दूं, ठीक है। उससे पहले मैं फिर आपसे कहूंगा एक बार कि यदि आप किसी लीगल मैटर पर कोई भी लीगल एडवाइस, कानूनी सलाह लेना चाहते हैं, ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया साथियों। देखिए साथियों, succession certificate यानी कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र की आवश्यकता पड़ती है चल संपत्तियों पर, अचल संपत्तियों पर कभी नहीं पड़ेगी। इसका प्रोविजन कहाँ किया गया है? इसका प्रोविजन किया गया है भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम धारा तीन सौ बहत्तर में, ठीक है, भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम साथियों। अब है क्या, जैसे मान लीजिए आपकी कोई बाइक है, ठीक है, किसी व्यक्ति की बाइक है, वो मर गया तो उसके लिए भाई उत्तराधिकार प्रमाण पत्र चाहिए। उसकी कोई राइफल या मान लीजिए पिस्टल वगैरह उसके नाम थी, अब ट्रांसफर तो भाई उसे उत्तराधिकार वो बनवाना पड़ेगा, ठीक है। उसका किसी बैंक अकाउंट में पैसा था, नॉमिनी नहीं बना पाया, फिर भी वहाँ पे जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इन सब के लिए आवश्यकता होती है। बाकी आप सोच रहे हैं कि खेत नाम में कराना है या मान लीजिए मकान नाम में कराना है, तो वही वहाँ उत्तराधिकार सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं जरूरत। कोई पूछे तो मैं आपको बता रहा हूँ क्यों नहीं जरूरत है, क्योंकि वो वो जो है वो कानून चलता है साथियों हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के अनुसार। हिंदू उत्तराधिकार उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार जो अचल, अचल संपत्ति होती है उनका बंटवारा किया जाता है, ठीक है। लेकिन साथियों ये जो है बैंक अकाउंट वगैरह, बाइक वगैरह, आर्म्स वगैरह जो चल संपत्तियां हैं, इनका जो है वो भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम इसके द्वारा जो है डिसाइड किया जाता है, ठीक है। तो अब आप समझे कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र होता क्या है, इसकी आवश्यकता कब होती है। अब मैं आपको बताने वाला हूं साथियों कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र बनवाने का प्रोसेस क्या है और ये कितने प्रकार का होता है, क्योंकि दो प्रकार का होता है, फिर दो प्रोसेस होंगे उसके। अब साथियों देखिए, यदि आप उत्तराधिकार प्रमाण पत्र बनवाना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उत्तराधिकार प्रमाण पत्र बनवाने के लिए आपको भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम धारा तीन सौ बहत्तर में जो है इसका प्रोविज़न किया गया है और इसके अनुसार आप ये प्रमाण पत्र बनाने के लिए जो भी आपके जिला जज हैं यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज हैं, उनमें आपको पिटीशन फाइल करनी पड़ेगी। और उस पिटीशन में जो भी मान लीजिए आदि आवेदन करता है, मान लीजिए उसका पुत्र है, पुत्री है, मान लीजिए जो भी वारिस है, ठीक है, उससे उसके हस्ताक्षर होंगे, उसका वेरिफिकेशन होगा और जो भी मान लीजिए व्यक्ति एक्सपायर हुआ है उसकी फुल डिटेल लगेगी, उसका नाम पता, ठीक है, या मान लीजिए जो भी उसका डेथ सर्टिफिकेट है वो, और सभी प्रकार परिवार के सदस्यों की डिटेल लगेगी कि प्रथम वर्ग में कौन, द्वितीय वर्ग में कौन। मैं थोड़ा आपको एक्सप्लेन कर दूं प्रथम द्वितीय वर्ग क्या है। साथियों क्या होता है कि सबसे पहले प्रथम वर्ग में देखा जाता है कि प्रथम वर्ग में अगर उसके उत्तराधिकारी जीवित होंगे तो संपत्ति प्रथम वर्ग वालों को दे दी जाएगी। प्रथम वर्ग में अगर कोई जीवित नहीं है तब द्वितीय वर्ग को संपत्ति चलती है। प्रथम वर्ग में जैसे जैसे मान लीजिए प्रथम वर्ग में साथियों आते हैं, जैसे मान लीजिए पुत्र है, पुत्री है, विधवा है या पूर्व मृत पुत्र का पुत्र है, तो ऐसे लोग आते प्रथम वर्ग। मान लीजिए उसका पुत्र, पुत्री या उसकी विधवा नहीं है तो उसकी मान लीजिए जो भी माता पिता है उन्हें वो ट्रांसफर होगी। तो यानी कि कहने का मतलब है कि और भी वारिसों को देखना पड़ता है न्यायालय को कि इसके और और कौन से वारिस जीवित है, कौन से नहीं है, ठीक है। और इसके बाद जो है पूरे प्रोसेस के अनुसार जो है वो पूरा जो है उत्तराधिकार जो भी मान लीजिए सर्टिफिकेट है वो आपका बनता है। अब देखिए साथियों क्या है कि आपका डाउट्स कि सर जिला डिस्ट्रिक्ट में क्यों जाएं हम, तहसीलदार भी बनाता है। देखिए साथियों, मैं एक चीज़ आपको स्पष्ट कर दूं कि जो तहसील वाला उत्तराधिकार है वो आपको तहसीलदार द्वारा जो उत्तराधिकार बनाया जाता है वो किसी बैंक या बड़े इन्वेस्टमेंट में मान्य नहीं होगा। मान लीजिए जो व्यक्ति मरा है, एक्सपायर हुआ है, उसका किसा किसी मान लीजिए बैंक में उसका पैसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है उसने या एफडी है, तो वहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वाला ही चाहिए, ठीक है। ये तहसीलदार वाला काम नहीं करेगा आपका, ठीक है। तहसीलदार वाला जो है वो छोटे मोटे कामों के आता है, लेकिन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वाला जो है वो जो भी मान लीजिए इन्वेस्टमेंट है कितनी भी बड़ी हो उनके काम में आता है। अब एक डाउट और मैं आपको बता दूं कि साथियों, जो चल संपत्ति होती है उसी में उत्तराधिकार प्रमाण पत्र यानी कि वारिसान प्रमाण पत्र, succession certificate की आवश्यकता होती है। अन्य जो भी होते हैं जैसे मान लीजिए और जो भी हैं तो उनमें आवश्यकता नहीं होती है साथियों, ठीक है। जैसे मान लीजिए कृषि की ज़मीन है, ठीक है, कोई प्लॉट है, कोई मकान है, कोई फ्लैट है, तो साथियों जहां अचल संपत्ति है वहां आपको वारिसान प्रमाण पत्र बनाने की बिल्कुल आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि वहां पे हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम तय करता है और हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के अनुसार ही प्रॉपर्टी डिवाइड होती चली जाती है, जो भी उत्तराधिकार है उन्हें मिल जाता है। तो वहाँ पे किसी आपको सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। परिवार रजिस्टर की वगैरह से, लेखपाल की रिपोर्ट वगैरह से जो भी पता चलता है कि इस व्यक्ति का ये उत्तराधिकारी है, ठीक है, तो वहाँ पे जो है उसी को वो संपत्ति मिल जाती है साथियों, ठीक है। बाकी आपका अगर कोई प्रश्न है, ठीक है, या मान लीजिए आप लीगल एडवाइस लेना चाहते हो तो ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है साथियों, ठीक है। अगर उत्तर प्रदेश में जमीन खरीदे डॉक्यूमेंट्स भी वेरिफिकेशन करवा सकते हैं और सोशल मीडिया पर भी आप फॉलो कर सकते हैं, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की गई है।